प्रीवियस लेक्चर में हम लोगों ने आर्डन थ्योरम कंप्लीट की है और आर्डन थ्योरम का बेसिक काम क्या था भाई? फाइनाइट ऑटोमेटा से रेगुलर एक्सप्रेशन बनाना, ठीक है, आपको याद आ रहा होगा। अच्छा, और मैंने आपको बताया था फाइनाइट ऑटोमेटा से रेगुलर एक्सप्रेशन बनाने का एक तरीका और है हमारे पास, that is known as shortcut method. Shortcut method actually में मैं इसको शॉर्टकट बोलता हूँ, बट एक्चुअली में इसका नाम है जी स्टेट एलिमिनेशन मेथड। क्यों कहते हैं इसको स्टेट एलिमिनेशन मेथड? अभी आपको दो मिनट में समझ में आ जाएगा जब मैं इस मेथड पे आऊंगा तो, ठीक है। अच्छा, तो बेसिक बात यह है भाई, आपको याद रखना है फाइनाइट ऑटोमेटा से रेगुलर एक्सप्रेशन बनाने के बहुत तरीके होते हैं, ठीक है, बहुत सारे वेज हैं, लेकिन मैं आपको दो तरीके बता रहा हूँ। एक मैंने आपको बताया जी आर्डन थ्योरम, वो हमने प्रीवियस लेक्चर में कवर अप करी है, है ना, दो लेक्चर मैंने बनाया आर्डन थ्योरम पे, आप प्लीज चेक कर सकते हैं वो। और ये दूसरा है हमारा शॉर्टकट मेथड, ठीक है। तो इस लेक्चर में हम लोग शॉर्टकट मेथड को डिटेल में स्टडी करेंगे, ठीक है जी। तो देखते जरा ये मेथड क्या है। एक्चुअली ना इस मेथड में तीन स्टेप्स हमें फॉलो करने हैं। Step number one, step number one क्या होगा भाई? स्टेप नंबर वन कहता है कि if initial state has incoming edge, if initial state has incoming edge, ठीक है, मतलब किसी और स्टेट से हम लोग इनिशियल स्टेट पे आ पा रहे हैं, यही मतलब वो ना इनकमिंग एज का। तो अगर कोई ऐसा रास्ता है तो क्या करना है, तो मैं अब आपको बता रहा हूं, if initial state has incoming edge then make new initial state, make new initial state, okay, make new initial state and apply null move to actual initial state, to actual initial state, ठीक है। मैं एक बार पढ़ देता हूं भाई, मैंने बहुत रफली लिखा है। देखो मैं यहाँ पे क्या कह रहा हूं, if initial state has incoming edge then make new, ठीक है, दिस इज न्यू, मैं प्रॉपरली लिख देता हूं, then make new initial state, ठीक है, this is state, make new initial state and apply null move to actual initial state, ठीक है, एक्चुअल इनिशियल स्टेट पे हम एक नल मूव डाल देंगे। समझाऊंगा अभी, जब ऐसे नहीं आपको क्लियर होगा, अभी मैं सिर्फ पॉइंट्स लिख रहा हूं, ठीक है, फिर मैं इनको एक्सप्लेन भी करूंगा। अच्छा जी, स्टेप नंबर टू कहता है कि if final state has outgoing edge, please ध्यान रखना, if final state has outgoing edge, मतलब फाइनल स्टेट से किसी और स्टेट पे जाने का रास्ता है। बहुत सारी स्टेट से फाइनल स्टेट तक आने के रास्ते होंगे, ऑब्वियसली बात है, अगर बहुत सारी स्टेट से फाइनल स्टेट पे आने का रास्ता ही नहीं है, मतलब किसी भी स्टेट से फाइनल स्टेट पे आने का रास्ता ही नहीं है, तो फिर डायरेक्टली इनडायरेक्टली हम क्या कहेंगे भाई, लैंग्वेज एक्सेप्टेड इज फाइव, है ना, फिर तो वो कोई लैंग्वेज ही नहीं एक्सेप्ट करवा पा रहा फाइनाइट ऑटोमेटा। तो हम क्या कह रहे हैं, बहुत सारे स्टेट से रास्ते होंगे फाइनल पे, बट फाइनल से किसी और स्टेट का रास्ता नहीं होना चाहिए। अगर फाइनल से किसी और स्टेट का रास्ता है, मतलब फाइनल स्टेट से आउटगोइंग एजेस हैं, वही मैं लिख रहा हूं कि final state has outgoing edge, then make new final state, ठीक है, then make new final state make new final state and apply null move and apply null move from actual final, from actual final to new final, ठीक है। और सेम चीज हमें फॉलो करनी है अगर मोर देन वन फाइनल है तो भी, ठीक है। तो same step is followed, bracket में मैं लिख देता हूं और थोड़ा ऊपर करके लिखता हूं, ठीक है। सेम स्टेप इज फॉलोड, मतलब आउटगोइंग एज हो या ना हो कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन अगर दो या तीन फाइनल मिल गई तो भी आपको ये काम करना है। तो same step is followed, same step is followed if more than one final state, more than one final state. तो अगर more than one final state है तो आपको एक ही फाइनल बनानी है, उन सबको नॉन फाइनल कर देना है और उन सबसे नल मूव आपको अपनी एक्चुअल फाइनल पे ले जाना है। आई थिंक मतलब जो नई फाइनल है उस पे ले जाना है। मतलब एक्चुअल अगर बहुत सारी फाइनल है उन सभी फाइनल स्टेट से नल मूव डाल करके एक नई फाइनल स्टेट बना देना, उस पे करना, और जो आपकी एक्चुअल थी उनको आप नॉन फाइनल कर देना। आई थिंक आप समझ पा रहे हो। कोई बात है, जितना बोलूं ऐसे समझ नहीं आएगा, एग्जांपल कराऊंगा तो क्लियर होगा, ठीक है। तो बेसिक सी बात याद रखनी है। स्टेप नंबर वन, मैं फटाफट रिवाइज कराऊं। स्टेप नंबर वन क्या कह रहा है, अगर आपके पास इनिशियल स्टेट पे इनकमिंग एजेस हैं, ऑब्वियस सी बात है इनिशियल स्टेट से आउटगोइंग एजेस तो बहुत सारी जाएंगी, अगर इनिशियल स्टेट से कोई आउटगोइंग एज ही नहीं जाए तो फिर मैं क्या एफ ए वो क्या हुआ, वो तो फालतू हो जाएगा बिल्कुल, आप समझ पा रहे हो। तो जो भी हम एफ ए बना रहे हैं <clears throat> उसमें क्या खास होना चाहिए, इनिशियल से आउटगोइंग तो जा रही होंगी बट इनिशियल पे इनकमिंग नहीं आनी चाहिए। अगर इनिशियल पे इनकमिंग एज जा रही है तो आप कोई और नई इनिशियल स्टेट बनाओगे और उससे नल मूव से आप अपनी एक्चुअल इनिशियल पे आओगे। ऐसे ही फाइनल स्टेट पे बहुत सारी इनकमिंग एजेस तो आ रही होंगी बट फाइनल से कोई आउटगोइंग एज नहीं जानी चाहिए। तो अगर कोई फाइनल से आउटगोइंग एज आपकी जा रही है तो आपको एक और फाइनल स्टेट बनानी पड़ेगी और उस फाइनल जो आपकी एक्चुअल फाइनल है उसको नॉन फाइनल कर देना, और जो आपकी एक्चुअल फाइनल है उसको आपने नॉन फाइनल किया उससे नल मूव से आप अपनी फाइन-, नई फाइनल स्टेट पे चले जाओगे। आई थिंक आप समझ पा रहे हो। नहीं आ रहा तो कोई बात नहीं, अभी थोड़ी देर में आ जाएगा जब मैं एक्चुअल मतलब क्वेश्चंस पे जंप करूंगा, ठीक है जी। अच्छा जी, स्टेप नंबर थ्री क्या है जी, जब ये दोनों काम हो चुके हैं तो मतलब अब हमारे पास क्या है, ये दोनों स्टेप करने के बाद हमारे पास एक इनिशियल स्टेट होगी जिसपे कोई इनकमिंग एज नहीं होगी और एक फाइनल स्टेट होगी जिससे कोई आउटगोइंग एज नहीं होगी, ठीक है। ये काम हम अब तक कर चुके हैं। अब आपको क्या करना है स्टेप नंबर थ्री में, eliminate state one by one, eliminate states one by one in any order, किसी भी ऑर्डर में आप एलिमिनेट कर सकते हो स्टेट्स को, except initial and final. Obviously बात है इनिशियल फाइनल को नहीं छेड़ना, क्योंकि इनिशियल फाइनल को छेड़ते तो फिर तो हमारा सारा लैंग्वेज ही गलत हो जाएगी, जो भी फाइनाइट ऑटोमेटा एक्सेप्ट कर रहा होगा लैंग्वेज, वो लैंग्वेज ही गलत हो जाएगी अगर आपने इनिशियल फाइनल को छेड़ दिया तो। क्योंकि अभी तक बार बार समझा रहा भाई, एक इनिशियल और एक फाइनल आ चुकी है आपके पास, और इनिशियल पे कोई भी इनकमिंग एज नहीं है और, और फाइनल से कोई आउटगोइंग एज नहीं है, तो हमारे पास एक इनिशियल एक फाइनल है, ऑब्वियसली हमें उनको नहीं छेड़ना।
और बाकी जितनी बीच में स्टेट्स है ना उनको एक एक करके एलिमिनेट करना है, ठीक है। तो वही मैंने लिखा स्टेप नंबर थ्री में, eliminate state one by one in any order except initial and final, except initial and final, leaving all paths intact. ये बात बड़ी इंपॉर्टेंट है, लीविंग ऑल पाथ्स इंटैक्ट। क्या मीनिंग है इस बात का, अभी थोड़ी देर में क्लियर हो जाएगा, ठीक है। मैं लिख देता हूँ भाई प्रॉपरली, अगर आपको नजर नहीं आया तो। Leaving, leaving all leaving all paths intact, ठीक है, ध्यान रखना सारे पाथ्स एकदम सेम रहने चाहिए। अभी समझाऊँगा, ऐसे नहीं आपको क्लियर होगा, क्वेश्चन से समझ में आएगा। तो लास्ट टाइम फटाफट से बोल रहा हूँ भाई, पहला स्टेप क्या कह रहा है भाई, अगर इनिशियल से इनिशियल पे कोई इनकमिंग एज है उसको इनिशियल मत मानना, एक नई इनिशियल बना लेना और उससे नल मूव से इनिशियल पे आ जाना। अच्छा, दूसरा स्टेप क्या कह रहा है, अगर फाइनल से आउटगोइंग एजेस जा रही है तो उसको फाइनल मत मानना, उसको नॉन फाइनल कर देना और एक नई फाइनल बनाना, और जो आपकी एक्चुअल फाइनल थी और जो आपने नई फाइनल बनाई है उससे नल मूव दे देना, ठीक है। मतलब एक्चुअल फाइनल से जो नई फाइनल बनाई है उस पर एक नल मूव दे देना। तीसरा स्टेप क्या कह रहा है भाई, एक एक करके स्टेट्स को एलिमिनेट करेंगे एक्सेप्ट इनिशियल एंड फाइनल, ठीक है। आई थिंक समझ में आ गया होगा। चलो ठीक है, मैंने काफी बार रिपीट कर दिया है, एल्गोरिथम तो क्लियर हो चुका है आप लोगों को। अब जब मैं इसको चलाऊँगा तो क्लियर होगा आपको। मैं थोड़ा सा ना एक बार इसको छोटा कर देता हूँ, आप आराम से इसको नोट डाउन कर लो, ठीक है, पॉज करके नोट डाउन कर लो इसको अच्छे से, ठीक है। चलो कर लिया होगा आपने नोट डाउन। अब आता हूं मैं अपनी एक्चुअल क्वेश्चंस पे, ठीक है। देखो भाई एक एक करके क्वेश्चंस करेंगे। सबसे पहला क्वेश्चन बहुत सिंपल, धीरे धीरे मैं कॉम्प्लेक्सिटी बढ़ाऊँगा, ऐसे नहीं बढ़ाऊँगा। ये है हमारी इनिशियल स्टेट, ठीक है जी, ए पढ़ा आप ये फाइनल पे आ गए, ठीक है, बी पढ़ के भी आप फाइनल पे आ रहे हो और सी पढ़ के भी आप फाइनल पे आ रहे हो। तो बताओ भाई इसके लिए आप रेगुलर एक्सप्रेशन कैसे लिखोगे? तो स्टेप नंबर वन बोलो भाई बाईपास, क्यों? स्टेप नंबर वन क्या कहता है भाई, इनिशियल से, इनिशियल है ना, इनिशियल पे कोई इनकमिंग एज नहीं होती, कोई भी नहीं इनिशियल पे इनकमिंग एज, तो ठीक है, मेरे को कोई नई इनिशियल क्यों बनाऊं मैं फालतू में, नई इनिशियल मेरे को तब बनानी पड़ेगी ना जब इनिशियल पे कोई इनकमिंग एज हो, यहाँ पे तो कोई इनकमिंग एज है ही नहीं इनिशियल पे, आपको नजर आ रहा है। ऐसे स्टेप नंबर टू भी बाईपास, क्यों? क्योंकि अब जो हमारी फाइनल स्टेट है उससे कोई आउटगोइंग एज नहीं है, अगर फाइनल से आउटगोइंग एज जा रही थी तो मेरे को कोई नई फाइनल बनानी पड़ती, तो यहाँ पे कोई टेंशन नहीं है। Step number two bypass. Step number three obviously वो भी बाईपास, क्यों? क्योंकि बीच में कोई स्टेट है ही नहीं इनिशियल और फाइनल के, तो मैं किसको बाईपास करूँ, मतलब किसको एलिमिनेट करूँ, तो किसी को एलिमिनेट नहीं कर सकता। तो इसकी तो एक्सप्रेशन डायरेक्टली लिख लूँगा, आई थिंक ये तो कोई भी बता देगा। ये क्या है भाई, इसको मैं घुमा फिरा करके ऐसे बोल दूँ, क्यू नॉट से हम लोग क्यू वन पे जा रहे हैं, दिस इज माई फाइनल, ठीक है, so this is my final Q one, और यहाँ पे वही ए बी और सी, तो इसका मैं तो डायरेक्टली लिख सकता हूँ expression A plus B plus C, ठीक है, ए पढ़ा तो भी फाइनल, बी पढ़ा तो भी फाइनल, सी पढ़ा हो तो भी फाइनल, तो मैं किसी को भी ले सकता हूँ ए बी सी में से, तो that is nothing but A B C only, ठीक है, A plus B plus C. I think clear होगा सबको। This is question number one, very very simple, यहाँ पे तीनों में से कोई भी स्टेप यूज नहीं हुआ। अब हम आते हैं जी क्वेश्चन नंबर टू पे। क्वेश्चन नंबर टू क्या कह रहा है भाई, ये देखो Q naught, this is my initial, ठीक है, Q naught, this is my initial state. उसके बाद फिर मैं ए पढ़ के मानता हूं Q1 पे आ गया, और उसके बाद मैं B पढ़ के मान लेता हूं Q2 पे आ गया, ठीक है जी। सो ये है जी हमारा क्वेश्चन नंबर टू। बताओ अभी बहुत सिंपल है। स्टेप नंबर वन फटाफट से बोलो, बाईपास क्यों? क्योंकि इनिशियल पे कोई इनकमिंग एज नहीं है। स्टेप नंबर टू बाईपास क्यों? क्योंकि फाइनल से कोई आउटगोइंग एज नहीं है। Step number three, step number three मेरे को यहाँ पे चलाना पड़ेगा, क्यों? क्योंकि इनिशियल और फाइनल के बीच में एक स्टेट है जिसको मेरे को एलिमिनेट करना है। अब मैंने बोला ना लीविंग ऑल पाथ इंटैक्ट, सारे पाथ इंटैक्ट रहने चाहिए। देखो Q2 की क्या खास बात है भाई, देखो Q2 सॉरी Q1 की, Q1 को अगर मैंने उड़ाया तो क्या खास होगा भाई, Q1 को उड़ाते ही अब मैं बोलूंगा Q0 से Q2 का एक रास्ता है ना, A B, A पढ़ा और B पढ़ा और हम Q2 पे जाना है ना, लेकिन वो वाया Q1 जा रहा है ना, तो अगर मैंने Q1 को उड़ा दिया तो A B पाथ रख देना, क्या टेंशन है आपको, Q0 से Q2 पे आना विद A B पाथ और हमारा काम कंप्लीट, ठीक है जी। तो स्टेप नंबर थ्री के लिए हम सिंपली बोलेंगे, बहुत सिंपल है, ठीक है। तो स्टेप नंबर थ्री के लिए मैं यहाँ, चलो मैं इधर करता हूँ, ठीक है। स्टेप नंबर थ्री मैं यहाँ कर रहा हूँ और वो एग्जैक्टली क्या कह रहा है भाई, Q1 को एलिमिनेट करो, ठीक है, Q1 को एलिमिनेट करो, करो भाई एलिमिनेट, बहुत सिंपल। हाँ जी, तो फिर हम क्या बोलेंगे, पाथ हमारे सेम टू सेम रहने चाहिए, तो ये रहा जी Q नॉट, ठीक है जी। उसके बाद मैं ए बी पढ़ के Q2 पे आ जाऊंगा, ठीक है। प्लीज मत बोलना ये ए बी कैसे लगा दिया, FA नहीं है, पहली बात इसमें मतलब ये कोई फाइनाइट ऑटोमेटा नहीं है, मैं बीच में से स्टेट्स एलिमिनेट कर रहा हूँ, ठीक है। ये तो बस रफली बीच में कोई ऐसी डायग्राम बना और कुछ नहीं, this is not FA. FA होता तो फिर यहाँ पे या तो ए पड़ता या बी पड़ता, दो दो सिंबल कैसे पढ़ ली, दिस इज नॉट अलाउड। तो किसी स्टेट से किसी और स्टेट पे जंप करना है तो आपको एक सिंबल पढ़ना होता है, दो तीन सिंबल आप नहीं पढ़ सकते। जरा सा भी डाउट है तो बेसिक्स में चले जाओ। बेसिक्स क्या होते थे भाई FA के, डीएफए, डीएफए के क्या होता था भाई, Q cross sigma implies Q, मतलब किसी स्टेट पे कोई एक सिंबल पढ़ना होता था। ऐसे ही एनएफए क्या कहता था भाई, Q cross sigma implies two power Q, तो मतलब वही बात है, किसी स्टेट पे कोई एक सिंबल पढ़ना होता था और किसी स्टेट पे हम लोग जंप करते थे। यही ट्रांजिशन सिस्टम है ना हमारे पास, या you can say transition function for the FA, है ना। तो कोई भी FA होगा तो बेसिक बात होती है किसी स्टेट पे है कोई एक सिंबल पढ़ना होता था, यहाँ पे दो दो कैसे पढ़ रहा हूँ भाई, नॉट अलाउड। तो ये कोई FA नहीं है, ये बस बीच में ऐसी कोई स्ट्रक्चर बना और कुछ नहीं। तो मेन बात क्या है भाई, हमने स्टेप थ्री लगा दिया। अब स्टेप थ्री लगा दिया तो बस अब आप क्या है क्वेश्चन, इसमें क्या टेंशन है भाई, आप सिंपली बोलोगे A B, this is my final answer, और क्या है, है ना। तो आई थिंक क्या मैं बोलूं इसमें आपको अपने आप से समझ में आ रहा होगा, ठीक है जी। तो इनिशियल से फाइनल के रास्ते पे जो भी कुछ आ रहा है आप वो चुपचाप से लिख देना, वही हमारी रजिस्ट्रेशन होगी। इनिशियल से फाइनल के रास्ते पे ए बी नजर आ रहा है तो बस ए बी लिखा, आपका काम खत्म। That is question number two. I think clear हो गया होगा सबको। तो यहाँ पे स्टेप वन भी नहीं लगा, स्टेप टू भी नहीं लगा, बट स्टेप थ्री लग गया। स्टेप थ्री लग गया तो हमारे को जो बीच में स्टेट थी हमने उसको एलिमिनेट किया और हमारा आंसर आ गया। आई थिंक क्लियर हो गया होगा सबको, ठीक है जी। तो अब हम आते हैं जी क्वेश्चन नंबर थ्री पे, इसको आराम से नोट डाउन कर लेना आप लोग, ठीक है जी, कर लिया नोट डाउन। चलो अब मैं आता हूँ क्वेश्चन नंबर थ्री पे। लो जी क्वेश्चन नंबर थ्री देखो, अगेन धीरे धीरे बहुत सिंपल सिंपल क्वेश्चन करा रहा हूँ, धीरे धीरे कॉम्प्लेक्सिटी बढ़ाऊंगा। ये देखो जी, ये है हमारी क्यू नॉट, ए पढ़ के हम लोग Q1 पे आते हैं और यहाँ पे मैंने एक सेल्फ लूप लगा दी। यहाँ से C पढ़ते हैं और से Q2 पे आते हैं, दिस इज माई फाइनल. ठीक है जी। अब आप जरा मुझे बताओ आप इसमें कैसे करोगे। अगेन सेम टू सेम बात, स्टेप नंबर 1 बाईपास, कारण आपको देखते समझ में आ रहा है भाई इनिशियल पे कोई इनकमिंग एज नहीं है। Step number 2 bypass, final से, से कोई आउटगोइंग एज नहीं है। ठीक है जी। स्टेप नंबर 3 मेरे को लगाना पड़ेगा, तो स्टेप नंबर 3 के लिए मेरे को किसको एलिमिनेट करना है जी, यहाँ से क्यू नॉट को, सॉरी क्यू वन को। क्यू वन को जैसे ही मैं एलिमिनेट करूंगा देखो भाई क्या बनेगा, कॉमन सेंस की बात है भाई। ये देखो क्यू नॉट से क्यू टू पे हमें जाना है ना। देखो जो मेन बात क्या है, क्यू वन क्या करवा रही है, बस क्यू नॉट से क्यू टू के रास्ते बना रही है। अगर क्यू वन होती तो क्यू नॉट से क्यू टू का रास्ता ना होता, मतलब Q one is acting like a bridge between Q naught and Q two. तो क्यू नॉट और क्यू टू को कनेक्ट कौन कर रहा है भाई, क्यू वन कर रहा है। तो अगर मैंने क्यू वन को उड़ा दिया तो हमारे को क्या करना पड़ेगा भाई, वही बात है, इस ब्रिज को अगर आपने उड़ा दिया तो जो भी पाथ थे वो सारे पाथ आपको मेंटेन करने हैं। तो क्यू नॉट से क्यू टू के लिए ए बी कितने मर्जी पढ़ लो और सी, तो बी स्टार, ये बात याद रखना, सिंपल बात है, आपको समझ में आ रहा होगा। बी स्टार मतलब जीरो और मोर बीज आपको पढ़ने थे, तो ए बी स्टार सी, बस चुपचाप लगाओ, काम खत्म। हाँ जी, तो मैं क्या बोलूंगा भाई, ये रहा क्यू नॉट, क्यू नॉट से मैं बोलूंगा ए बी स्टार सी और फाइनली हम लोग क्यू टू पे, क्यू टू जो फाइनल थी उस पे आ जाएंगे। तो बस मैंने क्या कहा था, इनिशियल से फाइनल रास्ते पे जो भी आया है वो ऐसे चुपचाप से लिख देना, वो हमारी एक्सप्रेशन होगी। तो A B star C, this is my regular expression for question number 3। I think clear होगा होगा सबको, मेरे ख्याल से मेरे को इसमें और ज्यादा एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं है। ठीक है जी, ओके जी। अब हम आते हैं जी क्वेश्चन नंबर 4 पे। क्वेश्चन नंबर 4 देखो, ये थोड़ा सा शायद टिपिकल होगा तो ध्यान से करना इसको, ठीक है। तो यहां से हमने 0 पढ़ा, यहां आए क्यू वन पे, Q one is my final, और यहां से 1 पढ़ा। अब देखो, अब सारे स्टेप्स यूज होंगे, प्लीज बहुत ध्यान रखना। देखो भाई, स्टेप नंबर 1 कहाँ लिखो, चलो मैं यहाँ लिखता हूँ। स्टेप नंबर 1 लगेगा, क्यों? क्योंकि स्टेप नंबर 1 क्या कहता था भाई, इनिशियल स्टेट पे कोई इनकमिंग एज नहीं होनी चाहिए। देखो इनिशियल स्टेट पे इनकमिंग एज है, दिख रही है कि नहीं सबको? ये देखो इनिशियल स्टेट पे इनकमिंग एज है ना, तो मेरे को एक नई इनिशियल बनानी पड़ेगी। बनाओ भाई नई इनिशियल, तो मैं ले लेता हूँ जी Q naught dash, Q naught dash is my new initial state. इससे नल पढ़ के मैं क्यू नॉट पे आऊंगा। अब क्यू नॉट मेरी इनिशियल नहीं रही, क्यू नॉट डैश मेरी इनिशियल हो चुकी है। अच्छा जी, और उसके बाद बस ये डायग्राम तो एज इट इज है, है ना। स्टेप नंबर 1 हमारा देखा कितना सिंपल था, कंप्लीट हो गया। अच्छा जी, अब हम लगाएंगे जी step number 2। Step number 2 भी लगेगा, क्यों? क्योंकि फाइनल से आउटगोइंग एज है। फाइनल से मैंने कहा था इनकमिंग एज तो अलाउड है फाइनल पे, पर फाइनल से आउटगोइंग एज अलाउड नहीं है। ये देखो यहाँ पे फाइनल से आउटगोइंग एज बैठी है, तो मतलब ये फाइनल नहीं रहेगी, मेरे को एक और फाइनल स्टेट बनानी पड़ेगी, मतलब एक न्यू फाइनल बनानी पड़ेगी, ठीक है। और जो हमारी एक्चुअल फाइनल थी उससे न्यू फाइनल पे नल मूव। तो लो जी मैं कर देता हूँ। और क्योंकि ये सब करने से आप आई थिंक समझ पा रहे हो कि भाई लैंग्वेज हमारी चेंज नहीं हो रही। अगर लैंग्वेज चेंज हो जाती ना तो फिर महा बकवास काम हो जाता भाई, फिर तो मैं कहता ये जो एल्गोरिथम है या जो भी मैं कर रहा हूँ सब बकवास हो जाता, ठीक है जी। नल पढ़ा, क्यू नॉट पे आए, जीरो पढ़ा, क्यू वन पे आए, वन पढ़ा वापस क्यू नॉट पे, और इससे नल मूव दे के मैं क्यू वन डैश ये बना देता हूँ जी फाइनल, ठीक है। अब, अब हमारा लगेगा जी स्टेप नंबर थ्री। अब थोड़ा ध्यान रखना भाई, ठीक है, अभी तक तो बिल्कुल ट्रिवियल और बकवास क्वेश्चन थे, अब थोड़ा सा ध्यान रखना। अब मेरे को क्या करना है, स्टेट्स को एलिमिनेट करना है। ऑब्वियसली इनिशियल और फाइनल को तो ऑब्वियसली छेड़ना ही नहीं है। ये देखो ये मेरी इनिशियल है, सॉरी फॉर दैट, <clears throat> ये मेरी इनिशियल है और ये मेरी फाइनल है, इनको तो छेड़ना नहीं है, तो ये दो स्टेट है, इनको एलिमिनेट करना है। एक एक करके एलिमिनेट करो किसी भी ऑर्डर में। मैंने ऊपर लिखा कि नहीं लिखा, इन एनी ऑर्डर लिखा था ना, देखो मैं आपको दिखाता हूँ, हाँ जी, इन एनी ऑर्डर, ये देखो किसी भी ऑर्डर में आप उड़ा सकते हो। मतलब इन द सेंस मैं ये कहना चाह रहा हूं, आपकी मर्जी है भाई, आप पहले क्यू नॉट को उड़ा लो या क्यू वन को उड़ा लो, दोनों को उड़ाना ना, जैसे मर्जी उड़ा लो, आपकी इच्छा है। तो मैं अपनी मर्जी से पहले क्यू नॉट को उड़ा के दिखाता हूँ, फिर क्यू वन को भी उड़ा के दिखाऊंगा, ठीक है। मतलब पहले मैं क्यू नॉट को उड़ाऊंगा, फिर मैं क्यू वन को उड़ाऊंगा, फिर सेकंड टाइम पे मैं पहले क्यू वन को उड़ाऊंगा, बाद में क्यू टू, क्यू नॉट को उड़ाऊंगा। मैं एक बार लिख देता हूँ, ठीक है। तो स्टेप नंबर थ्री चलाने के लिए मैं सीक्वेंस क्या फॉलो कर रहा हूँ भाई, दो सीक्वेंस है मेरे पास। पहली सीक्वेंस क्या है भाई, पहले क्यू नॉट उड़ाओ फिर क्यू वन उड़ाओ, और दूसरी सीक्वेंस क्या होगी भाई, सीक्वेंस मैं लिख देता हूँ भाई, है ना, अच्छे से लिख देता हूँ, सीक्वेंस वन, ठीक है, शॉर्ट में लिखता हूँ सीक्वेंस वन और सीक्वेंस टू। सीक्वेंस टू क्या होगी भाई, पहले क्यू वन उड़ाओ बाद में क्यू नॉट उड़ाओ। तो पहले मैं सीक्वेंस वन से चलता हूँ, मतलब पहले क्यू नॉट उड़ाऊंगा बाद में क्यू वन उड़ाऊंगा। तो करो भाई, इसमें से एलिमिनेट करो क्यू नॉट। देखो कहाँ दिखाऊं मैं आपको, चलो मैं ऊपर कर लेता हूँ थोड़ा सा। हाँ जी देखो भाई, क्यू नॉट उड़ाओ यहाँ से, कैसे उड़ाओगे क्यू नॉट, कैसे उड़ाओगे क्यू नॉट? अगर आपने इसमें से क्यू नॉट उड़ा दी तो देखो भाई क्यू नॉट, पहले तो ये समझो क्यू नॉट है क्या भाई, क्यू नॉट ब्रिज है किस किस के बीच में, क्यू नॉट डैश और क्यू वन के बीच में। तो क्यू नॉट डैश और क्यू वन के बीच में जो भी पाथ है वो सारे इंटैक्ट रखने हैं आपको, बहुत ध्यान रखना। देखो क्यू नॉट से, देखो क्योंकि क्यू नॉट ब्रिज थी क्यू नॉट डैश और क्यू वन के बीच में, तो अगर मैंने क्यू नॉट उड़ा दी तो नल और zero, null dot zero, null dot zero is nothing but zero only. तो क्यू नॉट से जीरो पढ़ के मेरे को क्यू वन पे जाना है, तो मैं वो चीज लिखूंगा, ठीक है। तो मैं लिखता हूं, ये देखो मैं बोलूंगा क्यू नॉट डैश पे आप खड़े हो और आपने जीरो पढ़ा तो आपको क्यू वन पे आना पड़ेगा। आई थिंक आप समझ पा रहे हो कि मैं क्या करने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है जी। तो जीरो पढ़ के क्यू वन पे आ गए, क्योंकि क्यू नॉट बीच में से उड़ चुके हैं, तो क्यू नॉट ब्रिज थी, तो क्यू नॉट डैश से क्यू वन का पाथ था जीरो, तो वो मैंने पाथ इंटैक्ट रख दिया। अच्छा जी, और कोई पाथ नजर आ रहा है आपको? प्लीज ध्यान रखना है भाई। देखो क्यू नॉट से क्यू नॉट डैश से क्यू नॉट डैश पे तो हम लोग नहीं आ पा रहे, आपको नजर आ रहा है, बट क्यू वन से वापस क्यू वन पे हम लोग आ सकते हैं। प्लीज बहुत ध्यान रखना, क्यू वन से क्यू वन पे वापस हम आ सकते हैं with the help of Q naught. कैसे आ सकते हैं? देखो भाई, One zero one zero one zero, ये देखो ध्यान से देखो, वन पढ़ना फिर जीरो पढ़ना, वापस क्यू वन पे आ गए ना, किसके थ्रू, क्यू नॉट के थ्रू। तो मैंने बोलता सारे पाथ इंटरेक्ट रखने हैं, किसी भी पाथ को छोड़ना नहीं है। तो अगर क्यू नॉट बीच में से उड़ गई तो फिर क्यू वन पे एक रास्ता था ना वन जीरो वन जीरो, तो वो रखना था, तो आपको रखना पड़ेगा। तो इसीलिए मैं अभी यहाँ पे एक सेल्फ लूप दिखा दूंगा वन जीरो की। सीक्वेंस बहुत ध्यान रखना, जीरो वन मत बना देना, जीरो वन जीरो वन पढ़ के क्यू वन पे थोड़ी आ रहे थे, है ना। आप कैसे आ रहे थे भाई, वन जीरो, क्यू वन से शुरू हुए, आराम से देखो, क्यू वन से शुरू हुए, वन पड़ा फिर जीरो पड़ा, वन पड़ा फिर जीरो पड़ा, आप वापस क्यू वन पे आ गए वाया क्यू नॉट, क्यू नॉट से वाया क्यू नॉट आया ना, तो अगर आपने क्यू नॉट उड़ा दी तो वन जीरो वन जीरो वाला पाथ आपको मेंटेन करना है। तो सेल्फ लूप से मैंने वन जीरो दिखा दिया। आई थिंक सब अगेन बार बार बोल रहा हूँ, ये कोई डीएफए या एनएफए कुछ नहीं है ये, क्योंकि वन जीरो के सेल्फ लूप कैसे आ गई, आई थिंक आप समझ पा रहे होंगे, ठीक है जी। अच्छा उसके बाद बस अब मेरा काम खत्म है। अब देखो क्यू नॉट डैश से क्यू नॉट डैश का तो कोई पाथ था नहीं, तो मेरे को तो उसको कोई देखने की भी जरूरत नहीं थी। अच्छा जी, और उसके बाद फिर क्यू वन से क्यू वन का पाथ था तो वो मैंने रख लिया वन जीरो वन जीरो वाला। अच्छा, और क्यू नॉट डैश से क्यू वन का पाथ था हमारे पास नल जीरो, मतलब जीरो वाला पाथ, तो वो मैंने मेंटेन कर लिया। क्यू वन से क्यू नॉट डैश का कोई पाथ ही नहीं, तो मैं उसको क्या मेंटेन कराऊं, है ना। आई थिंक आप समझ पा रहे होंगे। तो ठीक है जी, हमारी बात क्लियर है एकदम। तो हमने सारे पाथ जितने भी थे क्यू नॉट डैश और क्यू वन के बीच में जो भी पाथ बनते थे, चार पाथ बनते थे ना, क्यू नॉट डैश से क्यू वन, क्यू वन से क्यू नॉट डैश, और Q one Q naught dash से क्यू नॉट डैश और क्यू वन से क्यू वन, तो चार पाथ थे, चारों के चारों पाथ मैंने प्रॉपरली मेंटेन कराए, आप देख पा रहे हो। क्यू नॉट को मैंने बीच में से उड़ाया, तो आई थिंक आप समझ पा रहे हो मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। मैं लिख देता हूँ ये पॉइंट, प्लीज बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको ध्यान रखना है भाई। मैं नीचे करके लिखता हूँ ये पॉइंट, रादर नीचे क्यों, मैं साइड में करके लिखता हूँ, पेन टैब का फायदा उठाओ ना भाई, बोर्ड होता तो मेरे को जगह देखनी पड़ती है, यहाँ क्या जगह भाई, लेफ्ट राइट का मर्जी करो, सारा जगह आपकी है, जहाँ मर्जी लिखो। हाँ, तो मैं क्या कह रहा था, मैं ऐसे बोलूंगा कि Q naught is a bridge between Q naught dash and Q one, ठीक है। So all path, so all paths between them must be intact, ठीक है। तो कौन कौन से पाथ हैं भाई, ऑल पाथ जो मैंने बोले हैं ये कौन कौन से पाथ हैं, मैं नीचे आके लिख रहा हूं। देखो भाई कौन कौन से हैं ये, मैं एक तो देखना होगा जी क्यू नॉट डैश से क्यू नॉट डैश, वो बाय चांस कोई पाथ ही नहीं है तो हमने डायरेक्टली इनडायरेक्टली बोल दिया कि मेंटेन हो, ठीक है जी। अच्छा जी, उसके बाद फिर क्यू नॉट डैश से क्यू वन, ये पाथ भी देखो मैंने आपका मेंटेन करवाया है। उसके बाद क्यू वन से क्यू वन, ये पाथ भी मैंने आपका मेंटेन करवाया, आप चेक कर सकते हैं। और फिर क्यू वन से क्यू नॉट डैश, ये पाथ भी मैंने डायरेक्टली इनडायरेक्टली मेंटेन करा दिया। रादर क्यू वन से क्यू नॉट डैश का कोई पाथ ही नहीं था, बट स्टिल मैं बोल रहा हूँ कि हमने इसको मेंटेन करवाया, मतलब कहीं से कोई प्रॉब्लम नहीं आई। आई थिंक क्लियर हो गया होगा सबको, ठीक है जी। बस अब तो मेरा लगभग काम खत्म है, तो आगे आगे तो कोई टेंशन ही नहीं थी, आगे जो था वो लिख देना नल और क्यू वन डैश, ठीक है जी, विद ये डबल सर्कल, क्योंकि ये फाइनल स्टेट थी, ठीक है जी। अच्छा जी, अब बोलो आगे अब हम क्या करेंगे, बस अब इसको एलिमिनेट करना है, ठीक है ना। तो अब मैं क्या करूंगा, एलिमिनेट क्यू वन, करो भाई एलिमिनेट क्यू वन, ऊपर लिख देता हूँ भाई क्यू नॉट एलिमिनेट, आपको लगेगा क्यू नॉट क्यू नॉट क्या है ये, क्यू नॉट एलिमिनेट, शॉर्ट में लिख देता हूँ, ठीक है, क्यू नॉट या प्रॉपर लिख दो, चलो eliminate Q naught, eliminate Q naught, ठीक है। आओ भाई वापस इधर, eliminate Q one, Q one eliminate करोगे तो ऑब्वियस सी बात है भाई एक क्यू नॉट डैश से क्यू वन डैश का सिर्फ एक ही पाथ था, जीरो वन जीरो का होल स्टार, प्लीज ये ध्यान रखना भाई, ठीक है जी। तो क्यू नॉट डैश ये रही हमारी, और अब आएगी जी क्यू वन डैश, ठीक है जी, ये होगी जी हमारी क्यू वन डैश, ये आपको गड़बड़ ना लगे कुछ इसलिए मैं हटा रहा हूँ इस चीज को, क्यू वन है ना, हाँ ठीक है, क्यू वन डैश। अच्छा जी, अब पाथ प्लीज ध्यान रखना भाई, जीरो और फिर वन जीरो का स्टार, वन जीरो की एक लूप है ना ये, तो प्लीज ध्यान रखना भाई वन जीरो का होल स्टार, प्लीज ये गलती मत कर देना, ठीक है। आई थिंक आपको कॉमन से समझ में आ रहा है, मैं ज्यादा क्या बोलूं, आगे नल था तो नल का तो कोई मतलब ही नहीं बनता, तो घुमा फिरा करके ये क्या बन गया जी, जीरो वन जीरो का whole star. I think clear होगा होगा सबको मैं क्या कहने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है। मैं थोड़ा सा छोटा कर देता हूँ ताकि आप लोग आराम से इसको नोट डाउन कर सको, ठीक है। ये है जी प्रॉपर हमारा, लो थोड़ा और छोटा कर देता हूँ, ये लो, आई थिंक विजिबल तो होगा सबको। तो क्वेश्चन नंबर फोर पूरा अच्छे से आप नोट डाउन करो, ये अभी एक तरीके से दिखाया है, ठीक है। सीक्वेंस वन मैंने अभी आपको सॉल्व करवाई है, ठीक है, सीक्वेंस टू मैं अभी आपको दिखाऊंगा। पहले आप वीडियो को पॉज करो, आराम से नोट डाउन करो, फिर सीक्वेंस टू दिखा रहा हूँ, ठीक है जी। आपने नोट डाउन कर लिया होगा इसको, ठीक है। तो अब हम आते हैं जी सीक्वेंस नंबर टू पे, ठीक है। सीक्वेंस नंबर टू में देखो हम लोग कैसे काम करेंगे, तो वही है, मैं इसको थोड़ा सा वापस बड़ा कर लेता हूँ, एक्चुअल फॉन्ट साइज पे आ जाते हैं और अब शुरू करते हैं। देखो भाई step number one, step number two तो हमारा वही रहेगा, ठीक है ना। अब यहाँ से मैं शुरू हो जाता हूँ सीक्वेंस टू कराना, ठीक है, यहाँ से मैं शुरू हो जाता हूँ। देखो भाई अब पहले हमें क्या करना होगा जी, अभी हमने एलिमिनेट क्यू नॉट करी थी तो अब हम एलिमिनेट क्यू वन करेंगे, ठीक है। तो मैं अच्छे से लिखता हूँ एक बार इस चीज को। अब हम क्या कर रहे हैं जी, एलिमिनेट क्या, क्यू वन, ठीक है। चलो शुरू हो जाओ फटाफट से। क्यू वन को कैसे एलिमिनेट करोगे, देखो भाई क्यू वन, पहली बात तो ये समझो, Q one is acting like a bridge between what, between Q naught and Q one dash. तो मैं पहले ये पॉइंट लिखता हूं, ठीक है। हाँ जी, मैं यहाँ ऑटोमेटा बनाऊंगा, इधर लिख देता हूँ, ठीक है। हाँ जी, तो Q1 is a bridge between what, Q naught and Q1 dash, ठीक है। तो जितने भी पाथ मिलेंगे आपको क्यू नॉट और क्यू वन डैश के बीच में, वो सारे के सारे पाथ आपको, आपको इंटैक्ट रखने हैं, ठीक है जी। तो मैं क्या क्या बोलूंगा जी, क्यू नॉट से क्यू नॉट का पाथ देखना, क्यू नॉट से क्यू वन डैश का पाथ देखना, उसके बाद क्यू वन डैश से क्यू नॉट का पाथ देखना और क्यू वन डैश से Q1 डैश का पाथ देखना, ठीक है। सारे पाथ आपको इंटैक्ट करके रखने होंगे। चलो जी शुरू हो जाओ फटाफट से। तो देखो भाई आ, मैं क्या करता हूं, पहले इसको वही थोड़ा सा छोटा कर लेता हूँ है ना, आपको देखने में दिक्कत लग रही होगी। हाँ तो आप जरा फटाफट से शुरू हो जाओ। तो कहाँ कैसे बनाएंगे भाई, देखो मैं बोलूंगा सिंपली क्यू नॉट, तो हमारी क्यू नॉट डैश तो हमारी इनिशियल स्टेट ही थी, हाँ जी, तो Q naught dash which is our initial state. उसके बाद फिर हम लोग नल पढ़ के क्यू नॉट पे आए थे। अब शुरू हो जाओ फटाफट से। देखो क्यू नॉट से क्यू नॉट का पाथ एक एक करके देखना ना सारे, क्यू नॉट से क्यू नॉट का पाथ इधर देखने की जरूरत नहीं है हमारे को, ये देखो ज्यादा चाहते हो तो इधर देख लो आप, लेकिन सीधा सीधा आप कॉमन सेंस से गेस कर जाओगे। क्यू नॉट से क्यू नॉट का पाथ देखो भाई, zero one zero one zero one है ना, तो एक सिंपल लूप आ जाएगी। लो जी जीरो वन, ठीक है जी। अच्छा जी, उसके बाद क्यू नॉट से क्यू नॉट का पाथ हो गया ना, क्यू नॉट से क्यू वन डैश का पाथ देखो भाई जीरो और null, zero dot null is nothing but zero only, तो हम लोग जीरो पढ़ के किधर आ जाएंगे जी, क्यू वन डैश पे आ जाएंगे। दिस इज आवर फाइनल, ठीक है, ओके। अच्छा जी, उसके बाद फिर आगे क्या था भाई, क्यू वन डैश से क्यू नॉट का पाथ देखो भाई, क्यू वन डैश से क्यू नॉट का तो कोई पाथ ही नहीं है, तो भाई कोई बात है, इससे तो कोई आउटगोइंग एज ही नहीं है, हमारी डमी फाइनल स्टेट थी ना ये। अच्छा ऐसे क्यू वन डैश से क्यू वन डैश का आई थिंक कोई पाथ नहीं है, तो बस हमारा काम खत्म है। तो ये हमारा बन गया जी फिलहाल ये, ठीक है। अच्छा जी, अब आगे क्या करना है भाई, आगे हमें क्या करना है, कुछ नहीं। अब एलिमिनेट किसको करेंगे भाई, क्यू नॉट को, ठीक है, एलिमिनेट क्यू नॉट करो भाई, एलिमिनेट क्यू नॉट। हाँ जी, तो क्या आएगा बताओ जरा मुझे फटाफट से, एलिमिनेट क्यू नॉट। देखो आई थिंक ये तो बहुत सिंपल है ना, क्यू नॉट डैश, उसके बाद फिर नल के आगे जीरो वन का होल स्टार, प्लीज ये ध्यान रखना, जीरो वन का होल स्टार करना है आपको, है ना, और नल डॉट समथिंग आपको पता भाई नल हम उड़ा सकते हैं, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। जीरो वन का होल स्टार और साथ में एक जीरो, ठीक है, आई थिंक आप समझ पा रहे होंगे, जीरो वन का स्टार और एक जीरो, ठीक है जी। बस इससे हम लोग कहाँ जाएंगे जी, Q one dash which is our final state. बस इनिशियल से फाइनल पे जो कुछ आ रहा है सारा स्टेट उठा के लिखो, हमारा काम खत्म। तो जीरो वन का स्टार और जीरो, ठीक है जी। तो ये होगी हमारी regular expression according to sequence two. Sequence one के अकॉर्डिंग क्या आ रही थी भाई, जीरो वन स्टार जीरो, और सीक्वेंस टू के अकॉर्डिंग क्या आ रही है भाई, जीरो वन स्टार फिर जीरो। आई थिंक समझ में आ रहा होगा सबको। ये देखो भाई थोड़ा सा फर्क है अभी दोनों में, है ना, आपको लगेगा कि डिफरेंट है, बट एक्चुअली मैं आपको बता रहा हूँ ये दोनों की दोनों एकदम सेम है।
अगर आपको लगता है नहीं जी नहीं सेम नहीं है, ये चीज आपको आई थिंक याद आ रही होगी। रेगुलर एक्सप्रेशन की जब मैंने वीडियोस बनाए थे मैंने आपको समझाया था, इसलिए मैंने रेगुलर एक्सप्रेशन ढंग से सिखाई थी ताकि आपको देखते ही झटके से ये समझ में आ जाए। अगर आपका थोड़ा सा भी दिमाग चल रहा है, रेगुलर एक्सप्रेशन की वीडियोस आपने ढंग से देखे हैं तो आप एक झटके में बताओगे दोनों बराबर है। कैसे बराबर है भाई, याद है ए बी वो सब करा रखे है भाई आपको। चलो मैं स्ट्रिंग लिख के दिखाता हूँ तो आपको समझ आएगा, ज्यादा बोलूंगा बेटर है कि मैं स्ट्रिंग ही लिख दूं। देखो भाई मैं इसके अकॉर्डिंग स्ट्रिंग लिख रहा हूँ, ठीक है, इसके अकॉर्डिंग स्ट्रिंग लिख रहा हूँ, तो क्या आएगा भाई zero one zero one zero one zero, ऐसे वन जीरो का स्टार था ना, तो कितने भी वन जीरो हम लोग लगा सकते थे। अब ये स्ट्रिंग मैंने कैसे लिखा है भाई, ये देखो zero one zero one zero one zero, और इसके अकॉर्डिंग ये स्ट्रिंग कैसे लिखा जाएगा भाई zero one zero one zero one और आगे जीरो। याद आ रहा है कि नहीं आ रहा है ना, बिल्कुल सेम टू सेम चीजें मैंने आपको करा रखी है। आई थिंक क्लियर होगा कि ये जीरो को ए मान लो, वन को बी मान लो, तो ए बी का होल स्टार, उसके बाद फिर ए या फिर ए और बी ए का होल स्टार। आई थिंक याद आ रहा होगा, मैंने बताया था दोनों दोनों सेम होते हैं और gate में ऐसा क्वेश्चन भी आया हुआ, मैंने आपको यहाँ तक समझाया था, तो क्लियर हो गया होगा भाई ये दोनों चीजें बराबर है, है ना। और अब आप ये चीज ना देखो, अगर आपको जरा सा भी डाउट लगता है ना कि ये चीज ठीक है भी या नहीं, तो आप अपने एक्चुअल ऑटोमेटा पे चला के भी देखो, है ना। हमने क्या बनाया भाई, जीरो वन का स्टार, ये जीरो वन का स्टार और जीरो, यहाँ पे चला के देखो भाई जीरो वन का स्टार मतलब कितने भी जीरो वन आप लेके आ सकते हो, जीरो वन का होल स्टार था और बाद में आपको एक जीरो चाहिए थी तो लो बाद में एक जीरो पढ़ के आप यहाँ पे आ सकते हो। तो ये देखो इसमें सबसे छोटा स्ट्रिंग क्या होगा भाई जीरो, ये देखो जीरो आपका यहाँ एक्सेप्ट हो रहा है। उसके बाद देखो भाई जीरो वन जीरो, लो भाई जीरो वन और जीरो ये एक्सेप्ट हो रहा है, क्या टेंशन है आपको। अच्छा नीचे इसके अकॉर्डिंग देखना चाहते हो आप तो जीरो वन जीरो का होल स्टार था, तो लो भाई पहले जीरो पढ़ के आप फाइनल पे आ सकते हो। ये देखो इस, इस पार्ट को आप पूरे को नल मान सकते हो, ये देखो वन जीरो का होल स्टार है, इसको आप नल एज्यूम कर लो, तो खाली जीरो पढ़ के आप लोगों को फाइनल पे आना चाहिए था। तो ये देखो भाई फाइनल पे आ रहा है हम लोग खाली जीरो पढ़ के। उसके बाद फिर आगे क्या है भाई वन जीरो का होल स्टार, तो लो जी एक जीरो पढ़ के आप फाइनल पे आ जाओगे, उसके बाद फिर one zero one zero one zero कितने मर्जी वन जीरो पढ़ते रहना। तो आई थिंक समझ में आ रहा होगा सबको। और ये, ये चीज क्या कह रही है, पहले जीरो वन का होल स्टार पढ़ो, मतलब पहले zero one zero one zero one, पहले कितने मर्जी जीरो वन पढ़ लो, उसके बाद एक जीरो पढ़ना। ये है जी हमारा सीक्वेंस टू के अकॉर्डिंग। और सीक्वेंस वन के अकॉर्डिंग क्या कह रहा है, पहले एक जीरो पढ़ो, उसके बाद फिर one zero one zero one zero कितने मर्जी पढ़ते रहना। आई थिंक आपको समझ में आ रहा होगा, ठीक है ना। तो मैं लिख देता हूँ एक बार अगर आपको जरा सा भी डाउट लग रहा है। पहली वाले मेथड से कहने का पहले आपको जीरो पढ़ना है, ठीक है, मैं एक बार अच्छे से लिखता हूँ। हाँ जी, पहले आपको जीरो पढ़ना है, उसके बाद वन जीरो कितने मर्जी पढ़ते रहना, मतलब जीरो पढ़ने के बाद one zero one zero one zero कितने मर्जी पढ़ते रहना। और दूसरे वाला क्या कह रहा है भाई, पहले आप क्या करो वन जीरो वन पढ़ लो, ठीक है, जितने चाहो उतने जीरो वन पढ़ लो, क्योंकि जीरो वन जीरो जितने मर्जी पढ़ लोगे आप इनिशियल पे आ जाओगे। उसके बाद एक जीरो पढ़ लेना।
आई थिंक समझ में आ रहा है भाई, इससे ऊपर मैं और क्या एक्सप्लेन करूं, आपको क्लियर हो गया होगा सबको, ठीक है। मैं क्या करने की कोशिश कर रहा हूँ, ये पहला ये दूसरा, आई थिंक क्लियर हो गया होगा सबको, ये पहली सीक्वेंस ये दूसरे सीक्वेंस, ठीक है। तो जिस सीक्वेंस में आप स्टेट एलिमिनेट करोगे ऑब्वियसली आंसर हमारे पास अलग अलग आएगा, रादर वही बात है किसी किसी क्वेश्चन में अलग अलग आ सकता है, शायद किसी में सेम भी आ जाए, बट वही बात है क्वेश्चन टू क्वेश्चन में डिपेंड करेगा, बट आपको टेंशन नहीं लेनी, आपको gate एग्जाम में एनालिसिस करना है, जैसे मैंने आपको यहाँ पे एनालिसिस करके दिखाया है, ठीक है। आई थिंक क्लियर हो गया होगा सबको, ठीक है जी। तो ये हो गया जी हमारा क्वेश्चन नंबर फोर। अब हम आते हैं जी क्वेश्चन नंबर फाइव पे, ठीक है जी। लो जी अब हम देखेंगे क्वेश्चन नंबर फाइव, ठीक है, ओके। तो देखो भाई क्वेश्चन नंबर फाइव क्या कहता है। क्वेश्चन नंबर फाइव है बहुत सिंपल, ये आप एक झटके में कर जाएंगे। This is our initial state, उसके बाद आप ए पढ़ के Q1 पे आते हो और उसके बाद बी पढ़ के आप Q2 पे आते हो, Q2 is our final state. C पढ़ के आप Q3 पे आते हो, this is also final. D पढ़ के आप Q4 पे आते हो, दिस इज ऑल्सो फाइनल। अब बताओ इसके लिए आप क्या करोगे? तो वही बात है भाई, स्टेप्स की बातें करेंगे हम लोग सबसे पहले। तो इधर इधर करते हैं हम लोग steps. Step number one, step number one bypass. क्यों? क्योंकि इनिशियल पे कोई भी इनकमिंग एज नहीं है। Step number two, step number two final से कोई आउटगोइंग एज नहीं है तो बाईपास नहीं, इसको हमें लगाना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि मैंने स्टेप नंबर टू में देखो ऊपर क्या समझाया था आपको कि अगर एक से ज्यादा फाइनल है तो फिर भी हमारे को स्टेप नंबर टू लगाना पड़ेगा। मतलब इन तीनों से हम नल मूव लगा करके एक फाइनल बनाएंगे जिसको हम डमी फाइनल बोलेंगे, और ये तीनों हमारी नॉन फाइनल हो जाएंगे। ये देखो मैंने ऊपर समझाया था आपको, डाउट आता है ना जरा सा भी तो ऊपर करके मैं दिखा सकता हूँ ना अब आपको, ये तो फायदा है पेन टैब का। हाँ जी, तो same step is followed if more than one final state, ठीक है। अगर एक से ज्यादा फाइनल है तो सेम स्टेप फॉलो हमें करना पड़ेगा, ठीक है जी। तो स्टेप नंबर टू हमें लगाना पड़ेगा, तो लगाओ भाई स्टेप नंबर टू, बहुत सिंपल है। हाँ जी, तो क्या बनेगा भाई स्टेप नंबर टू के अकॉर्डिंग? स्टेप नंबर टू के अकॉर्डिंग बनेगा जी Q naught, this is our initial state, A पढ़ के क्यू वन पे आएंगे, ठीक है, ए पढ़ के हम लोग क्यू वन पे आएंगे, उसके बाद बी पढ़ के क्यू टू पे आएंगे, सी पढ़ के क्यू थ्री पे आएंगे और डी पढ़ के क्यू फोर पे आएंगे, और फिर क्या करेंगे जी, इन तीनों से नल मूव डालेंगे, ठीक है, इन तीनों से हम लोग नल मूव डालेंगे, इससे भी नल मूव, इससे भी नल मूव, इससे भी नल मूव, और एक स्टेट क्यू फाइव पे आ जाएंगे जो हमारी होगी फाइनल। आई थिंक क्लियर हो गया होगा सबको। बस अब मेरे ख्याल से कोई काम ही नहीं बचता है ना, अब एक एक करके इन स्टेट्स को एलिमिनेट करना है। तो मेरे ख्याल से मैं इसमें क्या ज्यादा बोलूं, आपको एकदम समझ में आ रहा होगा। क्यू नॉट है, उसके बाद आप ए पढ़ के क्यू वन पे आएंगे, और उसके बाद ये जो है तीनों स्टेट में इकट्ठे उठा रहा हूं, आई थिंक समझ पा रहे हो, बी सी और डी है ना, से डी पे आ क्यू फाइव पे आ रहे थे हम लोग, तो B plus C plus D पढ़ के आप Q5 पे आ जाओगे। दिस इज आवर फाइनल, ठीक है। और उसके बाद जब हम Q1 को उड़ाएंगे तो मेरे ख्याल से मेरे को बोलने की जरूरत ही नहीं है आपको, ये बहुत सिंपल है भैया ना, इसमें ज्यादा बोलूंगा तो टाइम वेस्ट और कुछ नहीं है, तो मैं चलो कोई नहीं, एक, एक स्टेप की बात है तो मैं फटाफट कर देता हूँ। तो ए के पीछे B plus C plus D आ जाएगा और हम सीधा Q5 पे आ जाएंगे। मैं ज्यादा नहीं बोल रहा भाई, अ, पाथ देखो एंड ऑन, कॉमन सेंस की बात है भाई, है ना। तो बस सीधा हमारी फाइनल रेगुलर एक्सप्रेशन क्या आएगी जी, यही ए बी, खोल के लिख देता हूं, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, A C plus A D, या तो आप ऐसे लिख लो है ना, या फिर आप सीधी सीधी ये कॉपी पेस्ट भी कर सकते थे, ठीक है, ये ऐसे लिख दो या फिर आप ऐसे लिख दो, A dot B plus C plus D, ठीक है, जैसे आपका मन करे आप ऐसे लिख सकते हो। छोटा कर देता हूं ताकि आप आराम से नोट डाउन कर सको, ठीक है जी। ये हो गया जी हमारा क्वेश्चन नंबर 5। आई थिंक मेरे ख्याल से मेरे को इसमें और एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं है, कॉमन सेंस से देखते आपको समझ आ रहा होगा मैं इसमें क्या बोलूं, ठीक है। ओके जी, चलो अब हम आते हैं जी क्वेश्चन नंबर 6 पे, ठीक है। थोड़ा इजी था इसलिए मैंने थोड़ा सा स्पीड से कर दिया, आपको क्लियर हो गया होगा। चलो जी आओ वापस क्वेश्चन नंबर, अ, क्वेश्चन नंबर 6 पे आते हैं। अब हम लोग 5 हो गया है ना, तो अब हम देखेंगे जी क्वेश्चन नंबर 6। देखो क्वेश्चन नंबर 6 क्या कह रहा है, ये देखो क्यू नॉट, ठीक है, ए पढ़ा क्यू वन पे आया, बी पढ़ा क्यू नॉट पे आया, और उसके बाद फिर यहां पे एक सी की लूप और डी से हम लोग आगे क्यू टू, ठीक है जी, और क्यू टू है जी हमारी फाइनल स्टेट, ठीक है। बताओ भाई इसके लिए क्या करोगे, बहुत सिंपल है, बहुत सिंपल। देखो वही चीज है, स्टेप नंबर 1 बोलो फटाफट से, स्टेप नंबर 1 बाईपास करो क्या नहीं, स्टेप नंबर 1 लगाना पड़ेगा क्योंकि इनिशियल स्टेट पे इनकमिंग एज है। तो लो जी हम क्या बोलेंगे जी, Q naught dash, this is my dummy initial, null पढ़ के क्यू नॉट पे आएंगे, ए पढ़ के क्यू वन, बी पढ़ के इधर, सी पढ़ के इधर और डी पढ़ के क्यू टू, ठीक है। आई थिंक क्लियर हो गया होगा। स्टेप नंबर 2 बाईपास, क्यों? क्योंकि फाइनल स्टेट से कोई आउटगोइंग एज नहीं है। स्टेप नंबर 3, अब ये लगाना पड़ेगा, एक एक करके स्टेट्स एलिमिनेट करनी है। तो अब आपकी मर्जी है, देखो क्यू नॉट को डालो या क्यू वन को डालो, पहले जिसकी मन करे आप उसको उड़ा सकते हो। मेरी एक सजेशन रहेगी भाई जिसपे इनकमिंग एजेस कम है पहले उसको उड़ाओ, कॉमन सेंस की बात है, है ना। तो स्टेप नंबर 3 में वो थोड़ा इजी रहेगा काम, नहीं तो आपकी मर्जी जो मर्जी करो, मेरे को क्या फर्क पड़ रहा है ना, आंसर तो आना ही आना है। बट एक कॉमन सेंस की बात क्या है, थोड़ा ईजी करने के लिए, to make things easy, to make things easy, bypass या, uh, eliminate, eliminate that state, Eliminate that state which has less incoming edges, ठीक है, जिसमें इनकमिंग एजेस कम है पहले आप उसको उड़ाओ, वो ज्यादा बेटर है। अब देखो भाई Q1 पे C आ रही है, A आ रही है, दो इनकमिंग एजेस हैं कि नहीं, देखो आराम से, Q1 पे A भी है और C भी है, और Q नॉट पे B है और एक नल है। ये फिर डमी वाली बात है, इससे कोई खास फर्क नहीं पड़ेगा हमारे को। नो डाउट दो ही एजेस आ रही है Q नॉट पे भी इनकमिंग और Q1 पे भी दो इनकमिंग एजेस आ रही हैं, बट वही बात है, फायदा रहेगा पहले आप Q नॉट को उड़ा लो, है ना, क्योंकि पहले मैं Q1 को भी उड़ा के दिखाऊंगा, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, दोनों सीक्वेंस मेरे को दिखाना है, क्योंकि मैं ऐसे भाग नहीं सकता भाई। आ, मैं तो भाई आपका टीचर हूं, तो मैं टीचर कभी ऐसे नहीं भाग सकता कि एक, एक उड़ा के दिखा दो and so on, but you being student GATE exam में अगर आपके बैठे बैठे क्वेश्चन आ रहा है तो बेटर है रहेगा कि क्यू नोट को पहले उड़ा के देखो, ठीक है, क्योंकि ये तो डमी वाली बात है ना, इससे आती रहे इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। मेन हम बात करेंगे कि इनकमिंग एज सिर्फ एक है इस पे, है ना, that is B. I think clear होगा अगर सबको मैं क्या करने की कोशिश कर रहा हूँ, बट ठीक है, दो सीक्वेंस है, मैं वो आपको दोनों की दोनों दिखाऊंगा। तो मैं लिख देता हूँ एक बार फटाफट से, सीक्वेंस वन, सीक्वेंस वन जो इजी रहेगी वो क्या रहेगी जी, पहले क्यू नॉट को उड़ाना, उसके बाद क्यू वन को उड़ाना, और उसके बाद करेंगे जी हम सीक्वेंस टू। सीक्वेंस टू क्या कहेगी जी, पहले क्यू वन को उड़ाना, बाद में क्यू नॉट को उड़ाना। चलो शुरू हो जाओ फटाफट। देखो भाई क्या करेंगे हम लोग सबसे पहले, तो पहले इ-, इ-, इधर, इधर ही मैं दिखाता हूँ, ठीक है, हाँ जी, तो यहाँ देखते हैं हम लोग, तो पहले हम लोग सीक्वेंस वन चलाएंगे, मतलब पहले क्यू नॉट को उड़ाएंगे। तो लिखता हूं मैं आराम से एलिमिनेट क्यू नॉट, ठीक है, हाँ जी, तो यहाँ मैं बोलता हूँ एलिमिनेट क्यू नॉट, करो भाई एलिमिनेट क्यू नॉट। हाँ जी, तो क्या बनेगा जी, देखो क्यू नॉट डैश, ठीक है, उसके बाद फिर क्यू नॉट को अगर आपने उड़ाया तो वही बात है, क्यू नॉट डैश से क्यू वन, क्यू नॉट अब प्लीज बार बार नहीं लिखूंगा, पहले मैंने बहुत बार लिखा, अब आपको समझ में आ रहा होगा। Q naught is the bridge between Q naught dash and Q one, Q naught dash और क्यू वन के बीच में मैं हाईलाइट करता हूँ, देखो क्यू नॉट डैश और क्यू वन के बीच में ब्रिज है क्यू नॉट, तो सारे के सारे पाथ इंटैक्ट रखने हैं। क्यू नॉट डैश से क्यू नॉट डैश का कोई पाथ नहीं है, क्यू नॉट डैश से क्यू वन का पाथ है, that is null dot A, that is nothing but A only. तो हम लोग सीधा पहले तो फटाफट से लिखते चले जाते हैं, जो जो काम हो रहा है उसको साथ साथ करते चले जाओ। ए से हम लोग क्यू वन पे आ सकते हैं, ठीक है जी, क्यू नॉट डैश से क्यू वन का पाथ हो चुका है। अच्छा, अब आप बात करो क्यू वन से क्यू वन का पाथ, देखो आराम से क्यू वन से क्यू वन का पाथ देखो भाई, एक तो सी का पाथ तो है ही है क्यू वन से क्यू वन का, लेकिन साथ ये भी तो था B A B A B A, जितने मर्जी बी ए पढ़ लेना आप वापस क्यू वन पे आ सकते थे। तो प्लीज यहाँ पे बस छोटा सा ये ट्विस्ट था, आपको ध्यान रखना है, है ना। मैं थोड़ा सा इसको नीचे कर देता हूँ, हाँ जी, तो एक तो सी और एक कॉमा डाल के पाथ आपको क्या लिखना पड़ेगा जी, B A. I think clear हो गया होगा सबको, ठीक है जी। अच्छा, उसके बाद तो बस फिर एक डी पढ़ के आप क्यू टू पे आते हो, which is again our फाइनल स्टेट, ठीक है। आई थिंक क्लियर हो गया होगा सबको मैं क्या करने की कोशिश कर रहा हूँ। अच्छा जी, Q1 से Q1 को अगर Q1 से Q नॉट डैश का पाथ मेरे ख्याल से देखने की जरूरत नहीं है, क्यू नॉट डैश पे इनकमिंग एज नहीं है मेरे ख्याल से, आप समझ पा रहे हो। तो दोबारा से बोल रहा हूँ फटाफट से देखो, Q naught was the bridge between Q naught dash and Q1। तो चार पाथ थे, चार चारों पाथ आपको मेंटेन करवाने चाहिए थे। कौन कौन से चारों पाथ थे? क्यू नॉट डैश से क्यू नॉट डैश, कोई पाथ नहीं तो छोड़ो उसको, मारो गोली, हम बोल देंगे इनडायरेक्टली हमारा मेंटेन हो गया। क्यू नॉट डैश से Q1 का पाथ हमने देख लिया, ए वाला मेंटेन करवा दिया हमने। Q1 से Q1 का पाथ हमने मेंटेन करा दिया। Q1 से क्यू नॉट डैश का पाथ भी हमने डायरेक्टली इनडायरेक्टली मेंटेन करा दिया। Q1 से क्यू नॉट डैश का कोई पाथ नहीं है, बट हम बोल देंगे कि मेंटेन हो गया ना, क्योंकि हमने उसको कोई छेड़ा नहीं है। ठीक है जी, क्लियर हो गया सबको। ठीक है जी, अब बस अब आपको क्या करना है भाई, अब आपको यहाँ से Q1 को एलिमिनेट करना है। ठीक है, अब हम क्या बोलेंगे जी, एलिमिनेट Q1 करो एलिमिनेट। तो हम क्या बोलेंगे भाई, देखो बहुत सिंपल है, मेरे ख्याल से मेरे को करने की जरूरत नहीं है, बट स्टिल मैं कर रहा हूँ। चलो क्यू नॉट डैश, उसके बाद फिर थोड़ा और इधर कर लेते हैं ताकि ढंग से दिख जाए आपको। हाँ जी, तो Q naught dash, Q naught dash के ऊपर हम क्या बोलेंगे भाई, सारे पाथ इंटैक्ट रखने हैं ना, तो क्यू नॉट डैश से Q2 के लिए आ, बस ये Q1 के बाद जो पाथ जा रहा था हमने सारे लिखने हैं। तो पहले क्या बोलेंगे भाई, ए, ए के पीछे क्या चाहिए भाई, सी प्लस बी ए का होल स्टार। ये चीज समझ में आ रही है कि नहीं आ रही, और उसके पीछे डी। ठीक है, आई थिंक मेरे ख्याल से बिल्कुल कॉमन सेंस की बातें हैं भैया ना, जितना बोलूं उतना आप लोग कंफ्यूज ही होगे, तो ये बेसिक सी बात आपको समझ में आ रही होगी। So this is our Q2। तो फाइनल हमारी जो रेगुलर एक्सप्रेशन बन के आएगी वो क्या आएगी जी, A C plus B A का whole star D. I think clear होगा होगा सबको, मेरे ख्याल से मेरे को बोलने की जरूरत नहीं है ना। इसी कॉमा था ना तो ऑब्वियसली बात है और हो जाएगा ना, सी या कितने भी सी पढ़ लेना या कितने भी बी ए पढ़ लेना, और साथ साथ बी ए के पीछे सी, सी के पीछे बी ए, कुछ भी पढ़ सकते थे आप लोग, तो इसलिए मैंने बोल दिया सी प्लस बी ए का होल स्टार। दोबारा से बोल रहा हूँ, कितने भी सी पढ़ सकते थे क्यू वन पे खड़े खड़े, कितने भी बी ए पढ़ सकते थे आप लोग, तो C C C C C B A B A B A, ऐसे ही बी ए के पीछे सी, सी के पीछे बी ए, क्योंकि वहीं वापस क्यू वन पे खड़े रहेंगे हम लोग, तो इसलिए मैंने सी प्लस बी ए का होल स्टार बोल दिया। ठीक है, अच्छा, और उससे पहले ए था तो ए के साथ हम इस चीज को कंकैट कर देंगे, समझ पा रहे हो? ये देखो ए पहले था उसके बाद ये था ना, तो ए के साथ हम सी प्लस बी ए का होल स्टार को कंकैट कर देंगे और उसके पीछे डी था तो हम डी को भी कंकैट कर देंगे। आई थिंक क्लियर होगा, मेरे ख्याल से मेरे को बोलने की जरूरत नहीं है। So this is our first sequence, है ना। अब हमें क्या करना होगा भाई, सेकंड सीक्वेंस में हम कोशिश करेंगे एलिमिनेट क्यू वन पहले कराएं, कोई फर्क नहीं पड़ता, थोड़ा सा शायद आपको टिपिकल लग सकता है, ज्यादा टिपिकल क्या बकवास है, आपको एक मिनट में समझ में आ जाएगा, बट मेरी जिम्मेवारी है तो मैं आपको दिखा रहा हूँ। ठीक है, तो अब हम क्या बोलेंगे जी, एलिमिनेट Q1 फर्स्ट करो भाई, Q1 का एलिमिनेट करो। तो Q1 क्या है भाई, फटाफट से बोलो, Q1 is the bridge between Q naught and Q2। तो जितने भी पाथ होंगे Q naught से Q2 के बीच में सारे पाथ आपको इंटैक्ट रखने हैं। देखो भाई, पहला पाथ Q naught से Q naught का है ना पाथ, देखो Q naught से Q naught का पाथ क्या है भाई, A C स्टार B है ना। A के बाद कितने मर्जी C पढ़ लेना और B पढ़ लेना, तो A के बाद कितने भी मर्जी C पढ़ के B, तो Q naught से Q naught का ये पाथ है। तो करो भाई, मेरे को क्या है, करो। ठीक है, हाँ जी, तो शुरू हो जाओ, थोड़ा छोटा कर दूं ताकि दिखने में थोड़ी आसानी हो जाएगी और कुछ नहीं, सॉरी। हम्म, तो थोड़ा सा छोटा कर लेते हैं ताकि दिखने में आसानी हो जाए। करो भी फटाफट से। हाँ जी, तो अब हम क्या बोलेंगे, क्यू वन को उड़ा रहे हैं ना, हाँ जी, तो क्यू नॉट डैश, ठीक है जी, क्यू नॉट डैश, उसके बाद फिर नल पढ़ के आप क्यू नॉट पे आए हो, और उसके बाद फिर यहाँ पे एक सेल्फ लूप बनेगी, किस किस की, A C star B E. I think समझ में आ रहा होगा सबको मैं क्या कहने की कोशिश कर रहा हूँ, क्योंकि A C star B, Q naught से क्यू नॉट का पाथ था, अच्छा क्यू नॉट से क्यू टू का पाथ वो भी था, क्या ए सी स्टार डी है ना, तो वो भी करो, क्यू नॉट से क्यू टू का पाथ ए सी स्टार डी, ठीक है। अच्छा जी, तो क्यू नॉट से क्यू नॉट, क्यू नॉट से क्यू टू, क्यू टू से क्यू टू का कोई पाथ ही नहीं है क्योंकि क्यू टू से कोई आउटगोइंग एज ही नहीं है। ऐसे क्यू टू से क्यू नॉट का कोई पाथ नहीं है क्योंकि क्यू टू से, अ, कोई आउटगोइंग एज ही नहीं, तो क्यू टू से क्यू नॉट का कोई पाथ नहीं, तो डायरेक्टली इनडायरेक्टली हमने सारे पाथ मेंटेन करा दिए हैं। अच्छा जी, अब वापस हम यहाँ पे लिख देंगे जी क्यू टू, ठीक है, बस अब मेरा काम खत्म है। अब क्या बचा है, है ना, तो अब हम क्या करेंगे भाई, एलिमिनेट करेंगे किसको, एलिमिनेट करेंगे क्यू नॉट को, ठीक है, एलिमिनेट क्यू नॉट। करो भी फटाफट से, कैसे करोगे एलिमिनेट क्यू नॉट? हाँ जी, बहुत सिंपल है। अब क्या बचा, Q naught dash, Q naught dash, तो जैसे क्यू नॉट उड़ाओगे तो क्यू नॉट डैश से क्यू टू का पूरा रास्ता हमारे को लिखना पड़ेगा। हाँ जी, तो क्या रास्ता है जी, ए सी स्टार बी का होल स्टार, क्योंकि कितने मर्जी बारी आ सकता है। उसके बाद कंकैट किससे कर रहे हैं अभी, ए सी स्टार डी से, ए सी स्टार डी से, ठीक है जी, ओके। तो ये बन गया जी हमारा फाइनल आंसर, ठीक है। अच्छा जी, आ जाओ इधर, क्या बचा है जी, क्यू टू, लो जी क्यू टू हमने लिख दी। तो बस फाइनली हमारी एक्सप्रेशन क्या बनी जी, ए सी स्टार बी का whole star A C star D. Clear हो गया होगा सबको। अब वही बात है, आपको जरा चेकिंग करनी है तो मैं चेकिंग करा देता हूँ। देखो भाई, थोड़ा सा और छोटा कर लेते हैं ताकि दिखने में हमारे को आसानी हो जाए और आप नोट डाउन भी बड़े आराम से कर सको इसको, ठीक है। थोड़ा और छोटा करूं, दिखेगा फिर दिख जाएगा आई थिंक, है ना। थोड़ा सा अगर आप देखोगे तो दिख जाना चाहिए, ये ज्यादा ही बड़ा हो रहा है, तो लो ये लो, अब आई थिंक पूरा एक स्क्रीन पे आ चुका है। अब आप आराम से नोट डाउन कर सकते हो, ठीक है, कर लो नोट डाउन। हाँ जी, और अब आ जाओ जरा फटाफट से मैं प्रूफ पे, है ना। ये जो हमने लिखी है, ये देखो जो पहले लिखी है ए सी प्लस बी ए का होल स्टार डी, क्या यहाँ पे चल रही है कि नहीं चल रही? देखो बड़े आराम से देखो, ए पढ़ोगे तो इधर आ जाओगे, है ना। उसके बाद क्या है, सी प्लस बी ए का होल स्टार, मतलब या तो सी पढ़ लेना कितने भी सी पढ़ लेना और बी ए कितने मर्जी पढ़ लेना, तो सी प्लस बी ए का होल स्टार और बाद में डी पढ़ के आप फाइनली क्यू टू पे आओगे। तो ऑब्वियस सी बात है, देखते नजर आ रही है, क्यू नॉट से शुरू हुआ, ए पढ़ा, क्यू वन पे आ गया। क्यू वन पे क्या है, या तो सी पढ़ लेना या फिर B A B A B A, तो सी प्लस बी ए का होल स्टार और साथ में डी। लो जी, ये फर्स्ट क्लास हमने लिखी है। ये, ये क्या कह रही है भाई, देखो सेकंड वाली ये क्या कह रही है, सेकंड सीक्वेंस क्या कह रही है, ए सी स्टार बी का होल स्टार। तो पहले क्या करो भाई, ए सी स्टार बी का होल स्टार, मतलब जितने चाहो उतने ए सी स्टार बी पढ़ लेना, या तो एक भी मत पढ़ना या दो, एक पढ़ लेना, दो पढ़ लेना, जितने मर्जी पढ़ लेना। A C star B, A C star B, I think clear हो गया होगा। वापस हम क्यू नोट पे आ जाएंगे। उसके बाद आपको क्या पढ़ना है भाई, ए सी स्टार बी। तो लो जी, A C star D, I think clear हो गया होगा सबको मैं क्या कहने की कोशिश कर रहा था, ठीक है जी। तो A C star B, A C star B जितने मर्जी पढ़ते रहना। पढ़ने के बाद आप क्या पढ़ेंगे जी, ए सी स्टार डी, बस कम से कम एक, मतलब रादर एग्जैक्टली एक ए सी स्टार डी है ना, कम से कम एक नहीं, एग्जैक्टली एक ए सी स्टार डी, क्योंकि ये सीधा कंकैट हो रहा है, आगे स्टार प्लस कुछ नहीं लगा हुआ इस पे, है ना। ए सी स्टार डी के ऊपर कुछ लगा थोड़ी हुआ है प्लस ए स्टार, तो मैं क्यों बोलूं कम से कम एक या दो, ऐसे कुछ नहीं बोलना, आपको सिंपली बोलना है एग्जैक्टली एक ए सी स्टार डी पढ़ना है। तो मतलब या तो एग्जैक्टली एक ए सी स्टार डी पढ़ो, आपका काम खत्म है, और उससे पहले A C star B, A C star B, A C star B जितने चाहो उतने पढ़ लेना, ठीक है। ए सी स्टार बी जितने मर्जी पढ़ लेना, उसके बाद फिर एग्जैक्टली एक ए सी स्टार डी पढ़ के फाइनल पे आ जाना। आई थिंक क्लियर होगा होगा मेरे ख्याल से, मेरे को बोलने की जरूरत नहीं, आपको क्रिस्टल क्लियर है, ठीक है जी। तो ये दो मेथड, वही बात है, दो तरीके थे, है ना, स्टेट्स को एलिमिनेट करने के, तो उन्हीं दो तरीके से दो हमारे पास रेगुलर एक्सप्रेशन रेडी हो गई। आई थिंक क्लियर हो गया होगा सबको, सिंपल क्वेश्चन था, ठीक है जी। अब हम आते हैं जी क्वेश्चन नंबर सेवन पे, ठीक है। वापस अपना फॉन्ट साइज कर लेते हैं और अब हम आ जाते हैं जी क्वेश्चन नंबर सेवन पे, ठीक है जी। क्वेश्चन नंबर सेवन देखो भाई, question number seven again it is simple question, okay. Q naught A पढ़ा, बी पढ़ के हम लोग से क्यू वन पे आ गए, ठीक है जी। उसके बाद यहाँ पे आपने बी पढ़ा और यहाँ पे ए पढ़ा, ठीक है। हाँ जी, ये बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, ये यहाँ पे सारे स्टेप्स यूज होंगे अच्छे से, ढंग से, सारे आपको क्लियर हो जाएंगे। देखो भाई कैसे करोगे। सबसे पहले तो step number one, step number one बिल्कुल लगेगा, क्यों? क्योंकि इनिशियल स्टेट पे इनकमिंग एज है। देखो इनिशियल स्टेट पे इनकमिंग एज है तो स्टेप नंबर वन लगेगा, लगाओ फटाफट से, तो कोई टेंशन वाली बात नहीं। क्यू नॉट डैश, लो जी, ये होगी हमारी इनिशियल स्टेट। उसके बाद नल पढ़ेंगे, नल पढ़ के हम लोग किधर आ जाएंगे जी, क्यू नॉट पे, ठीक है। नल पढ़ के हम लोग आ जाएंगे जी क्यू नॉट पे, ए पढ़ेंगे, बी पढ़ेंगे, क्यू वन हमारी फाइनल, यहाँ पे बी और यहाँ पे ए, ठीक है जी। अच्छा जी, उसके बाद फिर स्टेप नंबर टू भी चलेगा, क्यों? क्योंकि फाइनल स्टेट से आउटगोइंग एज है, तो बनाओ, कोई दिक्कत नहीं, जैसे मैं काम कर रहा हूँ आपको भी करना पड़ेगा भाई, इतनी, इतना इजी नहीं होता ये, तो थोड़ा सा आपको भी लेबर करनी पड़ेगी। तो लो जी, बी पढ़े, क्यू वन पे आए, सॉरी इसको अब फाइनल नहीं बनाना ना, हाँ जी, और यहाँ से वही बी की सेल्फ लूप, और यहाँ से ए, यहाँ से नल पढ़ के Q one dash. This will be my final step number one two complete. अब आएगा जी स्टेप नंबर थ्री, अब वही बात है एलिमिनेशन, या तो क्यू नॉट को या क्यू वन को, जिसका आपका मन करे मैं फटाफट से उसको एलिमिनेट करके दिखाऊंगा। दो सीक्वेंस है, दोनों मेथड से हम फटाफट से करते हैं। शुरू हो जाओ फटाफट। तो पहली सीक्वेंस क्या कहेगी जी, eliminate Q naught, eliminate Q naught, करो भाई एलिमिनेट क्यू नॉट। तो सबसे पहले क्यू नॉट डैश जो हमारी इनिशियल स्टेट थी, अब आप देखो भाई Q naught is acting like a bridge between Q naught dash and Q one. तो फटाफट से कर दो भाई, कोई टेंशन वाली बात ही नहीं है। आ, तो क्यू नॉट डैश से क्यू नॉट डैश का तो कोई पाथ नहीं, छोड़ो उसको। क्यू नॉट डैश से क्यू वन का पाथ था, बोलो भाई क्या, ए स्टार बी। चलो शुरू हो जाओ फटाफट, लिखते चले जाओ, ठीक है। हाँ जी, तो आ, क्या पाथ आएगा जी ये, क्यू नॉट डैश से क्यू वन का पाथ ए स्टार बी, ठीक है, ए स्टार बी, ठीक है। अगर ये चीज क्यू नॉट ना होती बीच में तो हम लोग ए स्टार बी से बड़े आराम से क्यू वन पे पहुंच सकते थे। अच्छा जी, उसके बाद और बोलो जी, क्यू वन से क्यू वन का पाथ बोलो, क्यू वन से क्यू वन का पाथ बोलो भी क्या है, है ना। ये अरे कुछ गड़बड़ हुई है क्या, शायद मैंने यहाँ पे ए नहीं लगाया, सॉरी फॉर दैट, वही मुझे लग रहा था यहाँ पे ए था ना। हाँ जी, तो ए बी और इधर बी ए, एक बार फिर भी चेक कर लेते हैं भाई अगर कोई मिस्टेक ना हो गई हो। क्यू नॉट पे ए था, ठीक है, और क्यू वन पे बी था, ठीक है, परफेक्ट है एकदम, ठीक है जी। आ जाओ वापस इधर। हाँ जी, तो क्यू नॉट से, सॉरी हम क्यू नॉट को एलिमिनेट कर रहे हैं ना, तो क्यू नॉट डैश से क्यू वन पे जाने का रास्ता एक तो क्या आ रहा है भाई, अगर क्यू नॉट बीच में से उड़ गई तो ए स्टार बी है ना, ए स्टार बी से पहुंच रहे थे तो ए स्टार बी मैंने लिख दिया, क्यू नॉट डैश से क्यू वन का रास्ता आ गया। अच्छा जी, और क्यू नॉट डैश से क्यू नॉट डैश का कोई रास्ता नहीं है। क्यू वन से क्यू वन का रास्ता बोलो भाई, क्यू वन से क्यू वन का रास्ता ए ए स्टार बी है ना, A A star B, A A star B, आप आई थिंक चेक कर सकते हैं भाई, ए ए स्टार बी से A A star B, A A star B, Q one से क्यू वन पे हम लोग आ सकते हैं, ठीक है जी। करो फटाफट से, हम क्या बोलेंगे जी, हम बोलेंगे इधर बोलेंगे क्या, ए ए स्टार बी, और साथ साथ Q1 पे ऑलरेडी एक बी की सेल्फ लूप थी तो उसको छोड़ना नहीं, अभी भूल मत जाना, ये गलती मत कर देना, ठीक है, बी की सेल्फ लूप। अच्छा जी, उसके बाद फिर Q1 से Q1 का रास्ता हो गया। अच्छा, Q1 से Q नॉट डैश का आई थिंक आपको पता है कोई रास्ता नहीं, क्योंकि Q नॉट डैश पे कोई इनकमिंग गैस नहीं थी, ठीक है जी, हमारे चारों के चारों पाथ इंटैक्ट। अच्छा, अब हम नल पढ़ के Q1 डैश पे आ जाएंगे, so this is our final, ठीक है, बस अब तो काम हमारा खत्म ही है, ठीक है, इधर ही करते हैं ताकि थोड़ा सा ठीक लगे हमें। हाँ जी, अब हम क्या करेंगे जी, एलिमिनेट करेंगे Q1।
एलिमिनेट Q1, ये भाई दूसरा पुराना वाला क्वेश्चन है, इधर ध्यान मत लगाना, नीचे ध्यान लगाओ, ठीक है जी। एलिमिनेट Q1, हाँ जी, तो क्या बनेगा जी ये क्यू नॉट डैश, उसके बाद फिर हम क्या कहेंगे जी ए स्टार बी, और उसके आगे प्लीज ध्यान रखना, मैं बार बार नहीं बोलूंगा, A A star B plus B का होल स्टार, आगे नल है तो नल हम आई थिंक समझ पा रहे हो, उसको हम सीधा उड़ा सकते हैं, ठीक है जी। तो बस अब हमारे पास क्यू वन डैश आ गई यहाँ पे, ठीक है जी। बस अब ये डायरेक्टली हमारी रेगुलर एक्सप्रेशन होगी, तो क्या होगी जी, A star B A A star B plus B का whole star. I think clear हो गया होगा सबको, ठीक है जी। चलो ये हो गया जी मेथड नंबर वन से, सीक्वेंस नंबर वन से। अब हम देखते हैं जी sequence number two. Sequence number two मैं नीचे दिखाता हूँ। सीक्वेंस नंबर टू क्या कहेंगे जी, एलिमिनेट क्यू वन। शुरू हो जाओ फटाफट से, क्यू वन को पहले एलिमिनेट करना। तो देखो भाई क्या बनेगा ये, again very very simple. Q one को अगर आपने एलिमिनेट किया तो क्यू नॉट से क्यू वन के हमें देखने पड़ेंगे ना, क्योंकि Q one is the bridge between Q naught and Q one dash. तो क्यू नॉट से क्यू वन के जितने भी रास्ते बनते हैं सारे आपको देखने पड़ेंगे, और वो चारों रास्ते हैं ना। तो क्यू नॉट से क्यू नॉट का पहले तो करो, देखो मैं लिखता हूँ फटाफट से, Q naught dash this is our initial, उसके बाद फिर नल पढ़ के आप क्यू नॉट पे आ चुके हो। क्यू नॉट से क्यू नॉट का पाथ देखो भाई, क्यू, आ, पहली बात तो ये है ही है ए, ये सेल्फ लूप तो छोड़नी नहीं है। उसके बाद देखो भाई बी बी स्टार ए है ना, बी बी स्टार ए दिख रहा है, बी बी स्टार ए कर दो फटाफट, कॉमा बी बी स्टार ए, ठीक है जी। अच्छा जी, उसके बाद फिर क्यू नॉट से क्यू नॉट का रास्ता हो गया। अब क्यू नॉट से क्यू वन डैश का रास्ता बोलो भाई, है ना, चार रास्ते देखना हमने, फटाफट से बात करो, क्यू नॉट से क्यू नॉट, क्यू नॉट से Q one dash, Q one dash से क्यू वन डैश और क्यू वन डैश से क्यू नॉट, ठीक है। हाँ जी, तो क्यू नॉट से क्यू वन डैश का रास्ता बोलो भाई फटाफट से, बोलो फटाफट। क्यू नॉट से क्यू वन डैश का रास्ता क्या बनेगा जी, ये वाया क्यू वन ना, बी बी स्टार नल, तो वही बी बी स्टार और क्या, हाँ जी, तो क्या लिख देंगे जी, बी बी स्टार है ना, क्यू नॉट से क्यू वन का रास्ता देखो भाई, बी बी स्टार, सिंपल, ज्यादा इतना घुसना नहीं है कि ये ए स्टार क्यों नहीं लगाया एंड अरे कुछ नहीं करना भाई, क्यू नॉट से क्यू वन का रास्ता देखो वाया क्यू वन, छोटे से छोटा पाथ क्या था भाई, छोटे से छोटा देखना है ना, क्यू नॉट से क्यू वन डैश क्या रास्ता आ रहा था वाया क्यू वन, तो बी बी स्टार, बस कोई कंफ्यूजन नहीं, कुछ नहीं, तो बी बी स्टार लिख दिया मैंने। और फाइनली हम आगे क्या लिख देंगे जी, क्यू वन डैश, ये हमारी फाइनल, ठीक है जी। बस अब आपको क्या करना है, अब आपको क्या करना है, क्यू नॉट को उड़ाना है, एलिमिनेट क्यू नॉट, उड़ाओ और सीधा आंसर निकालो। हाँ जी, तो क्या बनेगा जी ये? क्यू नॉट डैश क्या आएगा जी ये? ए प्लस में बी बी स्टार ए का फुल स्टार, ये नजर आ रहा है ना, पूरा स्टार बन जाएगा। और उसके आगे क्या है जी, B B star. I think clear हो गया होगा। हाँ जी, और फिर हम फाइनल कहाँ पे आ जाएंगे जी, क्यू वन डैश पे आ जाएंगे, क्यू वन डैश। बस इसको चुपचाप से ऐसे उठा के लिख दो, ए प्लस में बी बी स्टार ए का होल स्टार बी बी स्टार। ठीक है, आई थिंक क्लियर हो गया होगा सबको। बिल्कुल सिंपल हमने रेगुलर एक्सप्रेशन लिख के दिखाई है आपको। ठीक है जी, अच्छा मैं इसको छोटा करता हूं, आप आराम से नोट डाउन करो वीडियो को पॉज करके, और फिर हम लोग थोड़ा सा और आगे बढ़ेंगे। एक दो बातें मेरे को और करनी है, मैं वो भी आपके साथ करूंगा। ठीक है जी, तो ये हो गया जी हमारा क्वेश्चन नंबर सेवन। मैं एक बार लाइन खींच देता हूँ ताकि आपको दिक्कत ना आए करने में। लो जी, ये है जी हमारा क्वेश्चन नंबर सेवन, इसको आराम से नोट डाउन करो, फिर मैं आगे बढ़ता हूँ। चलो ठीक है जी, थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं। आपने आई थिंक नोट डाउन कर लिया होगा। तो ऐसा करते हैं, या तो ना हम यहीं से आगे नेक्स्ट वीडियो में कवर अप करेंगे, क्योंकि ये थोड़ा सा वीडियो लंबा हो गया है। ठीक है, तो बाकी दो चार क्वेश्चन है तो ज्यादा नहीं है, ज्यादा हमें काम नहीं करना, बट स्टिल हम उसको नेक्स्ट लेक्चर में कवर अप करेंगे। ठीक है, एक घंटे से ऊपर मैं वीडियो नहीं बनाता, मैं आपको पहले भी काफी बार बता चुका हूँ। चलो ठीक है जी, okay, thank you so much.